नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जवाब देंगे एक क्वेरी का, एक प्रॉब्लम का, जो कि हमारे पास हमारे एक सब्सक्राइबर ने पर्सनल मैसेज करके हमारे पास फॉरवर्ड की है और हमसे पूछना चाहा है उनके सवाल का जवाब। तो सबसे पहले मैं आपको उस पर्सन का एक क्वेश्चन बताता हूँ जो कि अपने आप में किसी भी पर्सन की पर्सनल लाइफ को डिस्टर्ब करने वाला है। तो मैं यहाँ पर उस पर्सन का नाम मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगा, लेकिन उनकी जो क्वेरी है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो उस पर्सन ने कहा है कि उसकी शादी को अभी सिर्फ सात महीने हुए थे, लेकिन उसकी पत्नी ने सिर्फ छः महीने में ही, शादी के छः महीने के अंदर ही एक बच्चे को जन्म दे दिया है। तो अब इस सिचुएशन में उस पर्सन के पास क्या क्या राइट्स एंड रेमेडीज अवेलेबल हैं, वो इस सिचुएशन में क्या कर सकता है। तो देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन अपने आप में ही किसी भी पर्सन की एक मैरिड लाइफ को डिस्ट्रॉय करने के लिए काफ़ी है। अगर ऐसी सिचुएशन किसी के भी सामने आती है तो ये काफ़ी अजीबोगरीब स्थिति है। लेकिन हमारा जो लॉ है उसमें इस बारे में काफ़ी पहले ही दिया जा चुका है। तो जो हमारा कानून है, तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें उस बच्चे की पैटर्निटी को लेकर, तो बिना किसी संदेह के जो उस बच्चे की पैटर्निटी है वो साफ तौर पर उसी पर्सन से बिलोंग करेगी जिस पर्सन के साथ उस लड़के की माँ की, उस बच्चे के माँ की शादी हुई है। यानी कि जो हमारा भारतीय कानून है, हमारा इंडियन एविडेंस एक्ट है, उसका सेक्शन एक सौ बारह, एक सौ बारह क्लियरली बोलता है कि अगर शादी के अगले दिन भी अगर बच्चा पैदा होता है तो जिस पर्सन के साथ शादी हुई है उस बच्चे का लेजिटिमेट फादर वो पर्सन ही होगा और पैटर्निटी उसको वहीं से मिलेगी। क्योंकि कानून हमेशा से बच्चों के लिए इस फेवर में रहा है कि बच्चा कभी भी इलेजिटिमेट डिक्लेयर ना हो और उसकी लेजिटिमेसी पर कोई भी किसी भी प्रकार की आंच ना आए। तो यहाँ से हमारा जो सेक्शन एक सौ बारह इंडियन एविडेंस एक्ट है उसमें क्लियरली कहा गया है कि शादी के बाद जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो उसकी पैटर्निटी सीधे तौर पर जिस पर्सन के साथ शादी हुई है उसी पर्सन के साथ जुड़ती है। और इसके साथ इसमें यह भी मेंशन किया गया है कि अगर तलाक के दो सौ अस्सी दिन के अंदर भी बच्चा पैदा होता है तो भी उस बच्चे की जो पैटर्निटी है वो उसी पर्सन के साथ बिलोंग करेगी जिस पर्सन के साथ उसकी मदर ने डिवोर्स लिया है। तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि अब ऐसी सिचुएशन में इस पर्सन के पास क्या क्या राइट्स अवेलेबल होंगे। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा सेक्शन बारह है हिंदू मैरिज एक्ट, यानी कि हिंदू विवाह अधिनियम का जो सेक्शन बारह है वो बात करता है voidable marriage के बारे में। और सेक्शन बारह में काफ़ी सारे ऐसे ग्राउंड्स दिए गए हैं जिनके बेसिस पर एक शादी को वॉइड डिक्लेयर करवाया जा सकता है। ये शादी अपने आप में वॉइडेबल है, लेकिन इसे आप कोर्ट में जाकर एक डिक्री पास करवा सकते हैं, एक पेटिशन फाइल कर सकते हैं जिसकी डिक्री के साथ आप इस शादी को वॉइड डिक्लेयर करवा सकते हैं।
तो इस जो सेक्शन में हमारे सामने जो ग्राउंड्स है, एक बार मैं वो ग्राउंड्स आपको रीड आउट करके बता रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहला जो ग्राउंड है वो ग्राउंड रिलेट करता है इम्पोर्टेंसी से। इसमें कहा गया है कि that the marriage has not been consummated owing to the impotence of the respondent. Second ground है that the marriage is in contravention of the condition specified in clause two of section five. अब देखिए, जो सेक्शन फाइव क्लोज टू है, इस पर हम ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना चुके हैं, जिसका लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा और आप वहां से जाकर इस वीडियो को दोबारा से देख भी सकते हैं। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है वो है that the consent of the petitioner और where the consent of the guardian in marriage of the petitioner was required under section five as it stood immediately before the commencement of the Child Marriage Restraint Act nineteen seventy-eight, the consent of such guardian was obtained by force or by fraud as to the nature of the ceremony or as to any material fact or circumstance concerning the respondent। और इसके बाद जो हमारा फोर्थ ग्राउंड है वो रिलेट करता है इस वीडियो के साथ, इस प्रॉब्लम के साथ। तो इस ग्राउंड में कहा गया कि that the respondent was at the time of the marriage pregnant by some person other than the petitioner. तो देखिए दोस्तों, यहां पर इस पॉइंट से बिल्कुल क्लियर है कि जो रिस्पोंडेंट है यानी कि जो महिला है वो शादी से पहले किसी और पर्सन से प्रेग्नेंट थी। अब ये यहाँ पे क्लियर कैसे हो रहा है, जैसे कि जो हमारी क्वेरी है उसमें आया है कि उसकी वाइफ ने छः महीने के अंदर ही बच्चे को जन्म दे दिया, तो it's obvious कि वो शादी से पहले ही प्रेग्नेंट थी और ये फैक्ट वहाँ पे डिस्क्लोज किया गया है। अब इस पॉइंट के साथ आपको यहाँ पे एक खास बात का ध्यान रखना है कि आप यहाँ पे कोई भी लीगल एक्शन कब ले सकते हैं, कब आप आपकी शादी को जो कि इस वजह से वॉइडेबल हुई है उसे वॉइड कब डिक्लेयर करवा सकते हैं। तो इसके लिए इसी सेक्शन में आगे अलग से एक सेपरेट प्रोविजन दिया गया है जो मैं आपको यहाँ पे रीड आउट करके बता रहा हूँ। तो यहाँ पे दिया गया है, on the ground specified in clause D of sub section one shall be entertained unless the court is satisfied that the petitioner was at the time of the marriage ignorant of the facts alleged. And second दिया है that proceedings have been instituted in the case of marriage solemnized before the commencement of this act within one year of such commencement and in the case of marriage solemnized after such commencement within one year from the date of the marriage, and that marital intercourse with the consent of the petitioner has not taken place since the discovery by the petitioner of the existence of the said ground. तो देखिए तो देखिए अब यहाँ पे इस बात का क्या मतलब है। तो यहाँ पे कहा गया है, सबसे पहले हमें क्या बताया गया है कि जो फैक्ट है उस फैक्ट का यानी कि लड़की की प्रेगनेंसी का आपको शादी के समय पे बिल्कुल भी पता नहीं था, आप उस फैक्ट से अनअवेयर थे। दूसरा यहाँ पे दिया गया है कि आपने शादी के एक साल के अंदर ही आपने कोर्ट को अप्रोच कर लिया, यानी कि अगर आपकी जो वाइफ है उनको शादी के छः महीने के बाद बच्चा हुआ है तो आपके पास अभी सिर्फ आगे छः महीने का ही टाइम है और एक पर्सन जो है वो बारह महीने यानी कि एक साल के अंदर ही कोर्ट को अप्रोच कर सकता है कि उनकी शादी को वॉइड डिक्लेयर करवाया जा सके। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है उसमें क्लियरली कहा गया है कि जो पार्टीज हैं उसमें पेटिशनर यानी कि मेल की कंसेंट के साथ किसी भी प्रकार का इंटरकोर्स दोनों पार्टीज के बीच में नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आपको ये तीनों कंडीशन एक साथ फुलफिल करना जरूरी है और उसी के बाद आप इस शादी को वॉइड डिक्लेयर करवा सकते हैं, अदरवाइज आपके पास कोई भी रेमेडी नहीं होगी। तो I think कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर रहा हूं कि आपके पास क्या ग्राउंड्स अवेलेबल हैं, क्या रेमेडीज अवेलेबल है, और आप उस चीज़ को ध्यान से सुने और समझें कि देखिए आपको जो प्रेगनेंसी का फैक्ट है वो शादी के समय बिल्कुल भी नहीं पता था और शादी के एक साल के अंदर ही आपने कोर्ट को अप्रोच कर लिया है। और तीसरा, जिस दिन आपको इस फैक्ट के बारे में पता चला कि जो वाइफ है, जो रिस्पोंडेंट है, वो किसी अदर पर्सन से ऑलरेडी प्रेग्नेंट है, आप दोनों के बीच में उस दिन के बाद से पेटिशनर की कंसेंट के बिना किसी भी प्रकार का सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ है, यानी कि पेटिशनर की कोई कंसेंट वहां पे नहीं और किसी भी प्रकार का पार्टीज के बीच में सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ है, उसी समय आप इस ग्राउंड को ले सकते हैं, इस ग्राउंड का बेनिफिट ले सकते हैं। अब इसके साथ मैं आपको एक बात और बताऊंगा कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो कोर्ट है वो हमेशा बच्चों के फेवर में रहा है, उनकी लेजिटिमेसी के फेवर में रहा है। तो इसी के साथ सेक्शन सोलह ऑफ हिंदू मैरिज एक्ट उसमें क्लियरली कहा गया है कि अगर कोई बच्चा जो कि वॉइड या voidable marriage से पैदा हुआ है तो भी उस बच्चे का अपने माता पिता की प्रॉपर्टी में पूरा अधिकार है, वो बच्चा अपने माता पिता की प्रॉपर्टी को क्लेम कर सकता है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि उस बच्चे के साथ जो पैटर्निटी है वो ऑलरेडी आपकी ही जुड़ी हुई है और उस चीज़ को आप डिनाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये हमारा जो सेक्शन एक सौ बारह इंडियन एविडेंस एक्ट है उसमें क्लियरली प्रोवाइड किया गया है। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो रेमेडी अवेलेबल हो सकती थी और जो प्रोविजंस यहाँ पे आते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पॉइंट समझ में आए होंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।